जय हिंद विद्यार्थियों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो विद्यार्थियों, कक्षा 11वीं jeev vigyan का फाइनली असली पेपर हमारे पास आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हो विद्यार्थियों, ए टू जेड यहाँ पर पूरा सोल्यूशन के साथ यह पेपर अभी मिलेगा। ये देखो विद्यार्थियों, मेरे हाथ में पेपर है, ये देखो, ये देखो आपका अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 कक्षा 11वीं jeev vigyan 70 अंक का पेपर रहेगा, 3 घंटा आपका यहाँ पर समय होने वाला है। और इस पेपर का विद्यार्थियों सोल्यूशन आपको बताऊंगा, आपको विश्वास नहीं होगा विद्यार्थियों, असली पेपर नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं, तो मैं सबूत दिखा रहा हूँ पहले, इसके बाद पेपर दिखाऊंगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर बहुत सारे कक्षा 12 का भी है, यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो 12 का। इसके बाद यहाँ पर 9 का भी पेपर है हमारे पास, ये देखो 9 का, 9 का। इसके बाद ये देखो पूरा कॉपी, एक नहीं अनेक हमारे पास कॉपियाँ पड़ी है, क्योंकि पूरा मटेरियल आ गया है यहाँ पर हमारे पास। और यहाँ पर देखना, मैं आपको कॉपी दिखाता हूँ, ये देखो पूरा कॉपी यहाँ पर पड़ा है। और ये देखो आपका राजनीतिक का पेपर, इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो पूरा यहाँ पर देख लिए। इसके बाद मैं आपको सोल्यूशन दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे कॉपियाँ हैं, कॉपी यहाँ पर गन दे रहा हूँ बहुत सारा यहाँ पर गट्ठा देखो, एक नहीं कम से कम हमारे पास सैकड़ों कॉपी है। यहाँ पर सबूत दिखा देता हूँ, ये पूरा स्कूल में सुबह जाएगा और यहाँ ये स्कूल में बटेगी कॉपी जो कि मेरे पास पहले आ गया है। तो यहाँ पर देख सकते हो पेपर काफ़ी सब है, आप आपके लिए वीडियो बना दे रहा हूँ, आप इसको तैयार कर लो पहले। यहाँ पर देखो मैं सबूत के साथ दिखाया हूँ। चलिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ आपका वीडियो। तो इससे पहले विद्यार्थियों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं पेपर अभी बताऊँगा, और पेपर के साथ साथ आप चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाले क्लास के लिए भी आपका तैयारी हो जाएगी और बोर्ड एग्जाम के भी पेपर यही मिलेगा। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ आपके पेपर।
तो विद्यार्थियों यहाँ पर देख लो जो कि आपका कक्षा 11वीं का jeev vigyan का रियल पेपर आ चुका है आपका अर्धवार्षिक परीक्षा का। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो आपका अंक रहेगा, पूर्णांक जो है आपका 70 अंक रहेगा और आप लोग का समय रहेगा 3 घंटा। और आप लोग का यहाँ निर्देश भर भर के लिख गया है कि सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है, जहाँ आवश्यक हो स्वच्छ और नवांकित चित्र बनाना है। प्रत्येक के प्रश्न के लिए उनके सम्मुख जो है कि बगल में यहाँ पर देख लो अंक निर्धारित किए गए हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण होता है तो किस में होता है। यहाँ पर ऑप्शन रहेगा पहला नंबर शैवाल द्वारा, दूसरा नंबर कवक द्वारा, तीसरा नंबर मरुस्थलीय पौधे द्वारा और तीसरा है स्थलीय पौधे द्वारा और चौथा है मरुस्थलीय पौधों द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इसका हो जाएगा राइट आंसर ए नंबर शैवाल द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर है दूसरा नंबर क्या है, पादप जगत का उभयचर किसे कहा गया है। तो पादप जगत का उभयचर जो है ब्रायोफाइटा को कहा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। और दूसरा नंबर, तीसरा नंबर है टेरिडोफाइटा के सदस्य खाली स्थान के सदस्य हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन रहेगा सिले सिलेजिनेला और है बी नंबर आपका इक्विसिटम और सी नंबर है लाइकोपोडियम और आप लोग का डी नंबर है सभी। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा सभी। और आप लोग का चौथा यहाँ पर देख सकते हो प्रोटीन निर्माण से संबंधित कोशिका का अंगक है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन रहेगा लाइसोसोम और दूसरा सेंट्रोसोम और तीसरा है राइसोसोम और आपका डी नंबर है केंद्रक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर आ, आप लोग का हो जाएगा लाइसोसोम, जो कि आपका ए नंबर है ऑप्शन। और आप लोग का अगला क्वेश्चन यहाँ पर है पांचवा क्वेश्चन क्या है, कोशिका की आत्मघाती थैली किस कोशिका का अंगक को कहा जाता है? तो जो है इसका मेरे प्यारे विद्यार्थियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे लाइसोसोम, जो कि आप लोग का ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग का लाइसोसोम जो है आस आत्मघाती का अंग कहा जाता है। और आप लोग का छठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन तनाव हार्मोन कहलाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, जो कि ए हो जाएगा। और आप लोग का यहाँ पर सातवां नंबर देख लो, क्वेश्चन क्या बोला है, केल्विन चक्र का प्रथम उत्पाद है। तो इसका आप लोग को ऑप्शन रहेगा थ्री फास्फोग्लोरिक अम्ल और आप लोग का जे लोएस्टिक अम्ल और आप लोग का सी नंबर है ट्रायोफास्फेट और है फास्फोनोइक अम्ल पायरुवेट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फास्फो, ये आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा उसका ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग का चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसका राइट नंबर पहला ऑप्शन रहेगा यहाँ पर पहला नंबर पा, पालिप तथा मेडुसा अवस्थाएं खाली स्थान संघ की विशेषताएं हैं। तो इसका किसकी विशेषताएं हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सीट सिलेंट्रेटा। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर लिख देता हूँ सिलेंट्रेटा हो जाएगा यार विद्यार्थियों, ट्रेटा। और आप लोग का अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, जल का संवहन तंत्र संघ की खाली स्थान की विशेषता है। तो इसका किसकी विशेषता है? तो इकाई नोडमेंटा। तो इसका राइट आंसर इकाई और नोडमेंटा, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ नोडमेंटा। और आप लोग का अगला क्वेश्चन है यहाँ पर तीसरा नंबर, सबसे ऊंचा जिम्नोस्पर्म है। तो ये आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ अना अनावृत बीजी, अनावृत बीजी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, अर्धसूत्री विभाजन में एक पैर। तो यहाँ पर देख लो आप लोग, आदर्श सूत्री विभाजन का एक पैरित्य कोशिका से खाली स्थान संतुलित कोशिकाएं बनती हैं। तो इसका किसके, रूबिस्को के द्वारा, यहाँ पर।
रूबिस्को। राइट आंसर हो जाएगा रूबिस्को, आप लोग को दिख रहा होगा इसको। और चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर पांचवा नंबर है, क्या है? कोशिका का ऊर्जा गृह खाली स्थान को कहा जाता है, तो किसके कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। यहाँ पर लिख दे रहा हूँ माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए अगला देख लेते हैं। यहाँ पर है छठवां नंबर, यहाँ पर है सी, सीमा कारक सिद्धांत वैज्ञानिक खाली स्थान ने प्रस्तुत किया, तो कौन वैज्ञानिक किए थे? एफ ई ब्लैकमैन। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एफ ई ब्लैक और मैन। इसको आप याद कर लीजिए, सारे क्वेश्चन को रट डालिए क्योंकि आप लोग का पेपर होगा। और आप लोग का चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, जो कि आप लोग का सातवां नंबर है। इसको आप लोग खोज लीजिएगा और वीडियो के एंड में इसका भी मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा है, ये सही जोड़ी आप लोग का है। तो पहला जड़ का यहाँ पर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? जड़ का हो जाएगा मूलांकुर। तो यहाँ पर कहाँ है? पहला नंबर का यहाँ पर है जी नंबर ए हो जाएगा। और दूसरा का तना का क्या होगा? तना का हो जाएगा प्राकुर, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। और आप लोग का जाइलम का क्या हो जाएगा? जल तथा परिवहन, ये राइट आंसर हो जाएगा। और फ्लोएम का क्या हो जाएगा? भोजन का परिवहन। और रंध्र का क्या हो जाएगा? रक्षक कोशिकाएं। और आप लोग का अंडाशय का हो जाएगा जायांश। और आप लोग का परागकोश का हो जाएगा पुंकेसर। ऐसे आप लोग मिला लीजिए। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से, जो कि आप लोग तो विद्यार्थियों यहाँ पर देख लेते हैं। चलिए आप लोग का अब अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक शब्द एक वाक्य में उत्तर लिखना है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या दिया रहेगा, पक्षियों का हृदय कितने कक्षीय होता है। तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा चार। कितने कक्षीय होता है, चार कक्षीय होता है। और आप लोग का संघ आर्थ्रोपोडा के जंतु के दो जंतुओं के नाम लिखना है। तो यहाँ पर आप लोग का पहला हो जाएगा ककड़ी, दूसरा हो जाएगा केकड़ा। आप लोग का लिख लेना है, ककड़ी नहीं होगा या मकड़ी हो जाएगा। तो राइट आंसर है मकड़ी। और दूसरा नंबर क्या रहेगा, केकड़ा।
और आप लोग का अगर अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अर्धसूत्री विभाजन किस अवस्था में ट्रेडाट का निर्माण करता है? तो ये आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा अर्धसूत्री विभाजन। इसका राइट आंसर हम आप लोग को दिखा दे रहे हैं, जो कि इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो, आप लोग को सारे क्वेश्चन का आंसर मैं दूंगा, यहाँ पर इसको याद कर लेना। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्या बोला है। अगला पूछा है एक पाइरुवेट अम्ल कितने कार्बन परमाणु होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उसमें तीन कार्बन परमाणु होते हैं। और आप लोग का अगला क्वेश्चन क्या बोला है, कार्बोहाइड्रेट में शोषण गुणांक का मान लिखना है। तो शोषण गुणांक का मान आप लोग को कितना होता है, एक होता है, तो इसको राइट आंसर एक हो जाएगा। आप लोग का अगला क्वेश्चन है, गैसीय अवस्थाएं में मिलने वाले पादप हार्मोन का नाम लिखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इथाइलिन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इथाइलिन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोला है, यहाँ पर बोला है क्रांच रचना किन पौधों की पत्तियों से पाई जाती है? तो ये आप लोग का जो सी फोर पौधे होते हैं उन उनके पत्तियों में पाई जाती है। तो सी फोर पौधे पौधों में पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग आप लोग का अगला सी फोर पौधे और सी थ्री पौधे होते हैं, तो सी फोर पौधे में पाई जाती है। आप लोग का अगला क्वेश्चन क्या है, आवृतबीजी अनावृतबीजी के दो लक्षण लिखिए। तो उसका राइट आंसर मेरे प्यारे विद्यार्थियों आप लोग को मैं देने वाला हूं। तो उसका राइट आंसर यहाँ पर है, देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, राइट आंसर यहाँ पर दिख रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, विषम बीजाणुकता, विषम बीजाणुकता किससे क्या आशय है? तो उसका राइट आंसर चलिए देख लेते हैं। विषम बीजाणुकता नहीं, इसका अथवा को चलो देख लेते हैं। किसी को एक को कर लेना है आप लोग को सोल्व, तो इसका अथवा हम आप लोग को दिखा रहे हैं। इसका राइट आंसर यहाँ पर है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, पौधों की पत्तियों में शिरा विन्यास कितने प्रकार के होता है लिखिए। तो आप लोग को शिरा विन्यास के बारे में कितने प्रकार के होता है लिखिए। तो इसका आप लोग का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो ये आप लोग का राइट आंसर है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आप लोग का अगला क्वेश्चन है केंद्रक के दो कार्य लिखना है प्यारे विद्यार्थियों। तो आप लोग का केंद्रक का कार्य जो है वो इस प्रकार है कुछ, आप लोग इसका आंसर ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रासायनिक समीकरण लिखिए। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रासायनिक समीकरण आप लोग को लिखना है। तो उसका राइट आंसर जो है, राइट आंसर ए हो जाएगा आप लोग का, आप लोग देख सकते हो यहाँ पर है इसका राइट आंसर, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग का सी थ्री पौधे की दो विशेषताएं लिखना है प्यारे विद्यार्थियों। तो सी थ्री पौधे जो होते हैं उनकी दो विशेषताएं यहाँ पर दी गई हैं, आप लोग उसका दो विशेषताएं लिख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आप लोग का द्विबीजपत्री पौधों की दो विशेषताएं आप लोग को लिखना है। तो उसका दो बीजपत्री पौधों की विशेषताएं यहाँ पर हैं, आप लोग इसका राइट आंसर स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? किण्वन के दो महत्व लिखिए। तो किण्वन के जो दो महत्व है उसका हम आप लोग को उसका राइट आंसर यहाँ पर है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छे से तैयार कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहाँ पर है, क्या है? पीसीज वर्ग के तीन प्रमुख लक्षण लिखिए। आप लोग का तेरहवा क्वेश्चन यहाँ पर तीन नंबर का रहेगा। यहाँ पर क्या रहेगा? पिसीज वर्ग के तीन प्रमुख लक्षण लिखिए। तो इसका राइट आंसर जो है प्यारे विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर यहाँ पर है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर अच्छे से या वीडियो को रोककर तैयार कर लो। और आप लोग का अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन यहाँ बोल रहा है प्रोकैरियोटिक व यूकैरियोटिक कोशिका में कोई तीन अंतर है, आप लोग का तीन नंबर का होने वाला है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख का आंसर देखते हैं। तो अगले क्वेश्चन का आंसर आप लोग को यहाँ दिख रहा है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो रोक कर कॉपी में नोट कर लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का क्या है? पंद्रहवा, पादप हार्मोन में ऑक्सीजन के तीन कार्य लिखना है प्यारे विद्यार्थियों। तो आप लोग को तीन कार्य चलिए दिखाते हैं, उसका राइट आंसर क्या है? तो उसका तीन कार्य कुछ इस प्रकार होगा, आप लोग का इसका नाम लिख लेना है। चलिए आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिख रहा है, दीप्ति का दीप्ति कालिका किसे कहते हैं, इसका महत्व लिखिए। इसका महत्व आप लोग को दीप्ति कालिका के लिखना है, तो उसका राइट आंसर ये हो जाएगा। इसका आप स्क्रीनशॉट या वीडियो रोक कर नोट कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का सत्रहवां होने वाला है। क्या होने वाला है? हृदय पेशी की संरचना नामांकित चित्र बनाइए। इसको आप लोग को जरूर बना लेना है क्योंकि ये चार नंबर का क्वेश्चन होने वाला है। आप लोग का इसका राइट आंसर क्या है? आप लोग को कुछ इस प्रकार उसका संरचना होगा, आप लोग इसका देख सकते हो। इसका आप वीडियो रोक के संरचना बना लो या स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, यहाँ इस प्रकार हो जाएगा। तो इसका आप लोग को मैंने अथवा बताया है जो तंत्रिका पेशी की संरचना दिखाया। चलिए अगला देख लेते हैं, जो है अगला है समसूत्री व अर्धसूत्री विभाजन में कोई पांच अंतर लिखना है प्यारे विद्यार्थियों। इसको तो आप लोग को हंड्रेड परसेंट कर लेना है क्योंकि ये पांच नंबर का क्वेश्चन होने वाला है। चलिए इसका राइट आंसर क्या देख लेते हैं। इसका राइट आंसर यहाँ पर है कुछ, यहाँ पर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो या नोट वीडियो रोक कर नोट कर लो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं क्या है, ग्लाइकोलाइसिस व क्रेब्स चक्र में कोई पांच अंतर।
तो उसको आप लोग छोड़ दो और आप लोग को इसका अथवा देख लेते हैं। ऑक्सी अनाक्सी में कोई पांच अंतर, तो ऑक्सी अनाक्सी में कोई पांच अंतर यहाँ पर है राइट आंसर प्यारे विद्यार्थियों। इसको आप लोग वीडियो रोक कर नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो। तो चलिए इस प्रकार आप लोग का सारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। आप इसको अच्छे से तैयार करके जाइए और फुल में फुल मार्क्स लाइए, तो आप हंड्रेड परसेंट टॉपर बनेंगे। चलिए आप लोग का इस प्रकार सारा वीडियो समाप्त हुआ।
तो विद्यार्थियों यहाँ पर मैंने पूरा बता दिया ए टू जेड, और यहाँ पर देख सकते हो आपको पूरा यहाँ पर बताया, यही आपके एग्जाम में आज आने वाला है। तो इसका यदि आप एक नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट में एक पिन है लिंक, वहाँ पर जाके उस वीडियो को जरूर देखें, वहाँ में और अच्छे से बताया गया है तो उसको जरूर देखें। आपका इसको जरूर तैयार करके जाने यदि आपको टॉप पर बनना है तो। विद्यार्थियों नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर देना। यदि पीडीएफ लेना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाओ। यदि बोर्ड का भी पेपर हमारे चैनल पर मिलता है तो आप टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो जाओ। पीडीएफ का पासकोड आप देख सकते हो बाईस चवालीस सैंतीस है, यही आपको मिलने वाला है। तो जाकर टेलीग्राम में जरूर ज्वाइन हो जाए, चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। यहीं।